स्वागत है। दोस्तों, आंध्र प्रदेश की राजधानी विशाखापट्टनम में एक केमिकल प्लांट में गैस का रिसाव हुआ है, ठीक है। काफ़ी लोग प्रभावित हुए हैं। क्या है पूरा मसला, इस पर बात करेंगे। शुरू करने से पहले आपको बता दें, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, विशाखापट्टनम के आर आर वेंकटेपुरम गांव में करीब ढाई बजे के एक फार्मा कंपनी के प्लांट में गैस लीक होने से उस एरिया में काफ़ी लोग प्रभावित हुए हैं। करीब एक हज़ार से ज़्यादा लोग और करीब तीन किलोमीटर का इलाका प्रभावित हुआ है। कुछ लोगों की मौतें भी हुई हैं और कौन सी गैसें हैं इन पर भी बात करेंगे, ठीक है। ये हादसा बिल्कुल बिल्कुल भोपाल गैस त्रासदी की याद दिलाता है, जो कि उन्नीस सौ चौरासी में दो तीन दिसंबर की रात को भोपाल स्थित यूनियन कार्बाइड की फैक्ट्री में मिथाइल आइसोसाइनाइड नामक जहरीली गैस से रिसाव के कारण काफ़ी लोग की मौतें हुई थी। अब यह विशाखापत्तनम गैस रिसाव जो घटना हुई है, कौन सी गैसें हैं, इन पर बात करेंगे। विशाखापट्टनम में एक मल्टीनेशनल कंपनी के केमिकल प्लांट में जहरीली गैस लीक होने से करीब अब तक तेरह लोगों की जान गई है। न्यूज एजेंसी एएनआई ने करीब बताया कि 200 से ज़्यादा लोग अस्पतालों में भर्ती हैं। आर आर वेंकटेपुरम एलजी गांव है, आर आर वेंकटेपुरम के LG polymer India private limited के केमिकल गैस प्लांट के पास रिसाव हुआ है, जिससे निवासियों को आंखों में जलन और सांस लेने में काफ़ी कठिनाई हुई। उन्हें फिर इसके बाद तुरंत अस्पताल लाया गया। दक्षिण कोरिया की कंपनी एलजी पॉलीमर्स पॉलीस्टीरीन और कई कामों में आने वाली प्लास्टिक बनाती है, जिसका इस्तेमाल अलग-अलग तरह के उत्पाद बनाने में किया जाता है। उन्नीस सौ इकसठ में इसे संचालित किया गया था। क्या होता है पीवीसी गैस? पीवीसी को 1926 में वोल्डो वाल्डो सेमान नामक के वैज्ञानिक ने पीवीसी को प्लास्टिक के रूप में लाए थे। पीवीसी दुनिया का तीसरा सबसे भरोसेमंद प्लास्टिक उत्पाद है। इससे पहले पॉली इथाइलिन और पॉलीप्रोपाइलीन का उपयोग होता था। पीवीसी यानी कि पॉलीविनाइल क्लोराइड का उपयोग बिल्डिंग मटेरियल बनाने में होता है, जैसे कि पीवीसी पाइप, खिड़कियों के फ्रेम, दरवाजे, जॉइंट्स, टंकी आदि, क्योंकि ये सस्ता और लंबा चलने वाला मजबूत प्लास्टिक होता है। इससे नुकसान क्या होता है? पीवीसी गैस की वजह से आम लोगों को आँखों में तेज जलन, सांस लेने में तकलीफ, चक्कर आना, बेहोश हो जाना जैसी चीज़ें होती हैं। पीवीसी वाली फैक्ट्रियों में काम करते हैं, वे अक्सर शिकायत करते हैं कि उनके सिर में दर्द होता है, उनको चक्कर आते हैं। ये शिकायतें आम होती हैं क्योंकि ज़्यादातर जो है काम करने वाले मरीजों के पास, जो काम करने वाले जो मजदूर होते हैं उन फैक्ट्रियों में उनको होती है। ये गैस पुरुष और महिलाएँ दोनों में अन्य कई तरह की समस्याएँ भी पैदा करती हैं। कहा जाता है कि फैक्ट्री से यही गैस लीक हुई है, जिसकी वजह से तीन किलोमीटर दायरे में आने वाले, आने वाली को इससे समस्याएँ, इन गैस से समस्या हुई है। ठीक है, क्या होता है स्टायरीन? स्टायरीन सिर्फ एक गैस नहीं है, यह सॉलिड लिक्विड के रूप में भी चीज़ में मिल सकती है। ये फलों, सब्जियों, मूंगफलियों, मांस आदि में भी मिल जाती है, लेकिन इनका स्तर बेहद कम होता है। यदि कोई इसके संपर्क में है तो सिर्फ ये गैस किसी भी व्यक्ति के शरीर में नाक, मुंह या छूने से जा सकती है। स्टायरीन एक रंगीन, एक रंगहीन तरल पदार्थ होता है जो हवा के संपर्क में आते ही गैस में बनकर हवा के साथ फैलने लगता है। स्टायरीन अपने पूर्ण असली रूप में है तो यह आपको इसकी एक मीठी सी गंध आएगी, लेकिन कई कंपनियां इसमें एल्डिहाइड्स चीज़ें मिलाती हैं जिससे इसमें बदबू आने लगती है। अलग-अलग कंपनियों में इनका ज़रूरत के हिसाब से इस्तेमाल होता है। फ़िलहाल इस गैस, जो गैस त्रासदी हुई है, इसमें स्टाराइन, स्टायरीन जो गैस है इसको भी बताया जा रहा है। ठीक है, तो काफ़ी करीब तेरह और दो सौ से ज़्यादा लोग अभी अस्पतालों में भर्ती हैं। यदि कोई भी व्यक्ति स्टायरीन को सूंघता है तो उसकी आँखों से देखने में दिक्कत आ सकती है, यानी कि धुंधलापन छा जाएगा। इसके अलावा उसे रंग पहचानने में समस्या होगी, बहुत अधिक थकान का थकान महसूस होगी, हमेशा नशे जैसा महसूस होगा।
ध्यान लगाकर काम नहीं कर पाएगा। सुनाई पड़ने की भी समस्या होती है, जो सुनाई कम पड़ेगा उसे। यह गैस व्यक्ति की लीवर पर भी काफ़ी प्रभावी होती है। तो दोस्तों, अभी जो करंट में जो स्थित है, काफ़ी जो वहाँ का एरिया था, आर आर वेंकटेपुरम का जो गांव है, उसके आस पड़ोस के सभी गांवों को खाली करा दिया गया है। वो बताया गया है कि आप घर में रहें और मास्क का उपयोग करें, वो भी गीला। ये सारी चीज़ें मैंने खंगाली हैं। ये आपको मैंने जो इसका लिया है, जो इस ची, इन चीज़ों को लिया है, वह BBC Hindi, NDTV India, Jagran और अमर उजाला से लिया हुआ है। वह चीज़ें मैंने आपको छांट कर बताई हैं। मैं कोई भी वीडियो अपना डालता हूँ तो काफ़ी छानबीन करके वीडियो अपलोड करता हूँ, ठीक है। prayprayforvizag, ठीक है। प्रेयर करिए उस गांव के आसपास रहने वाले लोगों के लिए कि वो सुरक्षित रहें, इस यह गैस इतना प्रभाव ना डाल सके उनके जीवन पर। धन्यवाद।